नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, कल मेरे पास मैंने वीडियो अपलोड किया था एलईडी का, तो मेरे पास बहुत भाई के कमेंट ये आए थे कि सर हम एक एलईडी को अगर हाई ग्लो पे जलाना चाहते हैं तो हम कौन सा बेस्ट Resistance लगाएं जिससे कि जो एलईडी है वो अच्छा ग्लो करे। तो यहाँ पर देखिए, आपको मैं Resistance बताता हूँ कि Resistance क्या करना है आपको। अगर आप 12 वोल्ट से एलईडी जला रहे हो तो सबसे पहले आपको लेना वन के Resistance. अगर वन के से वो कम जलता है तो फिर आपको लेना है 820 ओम्स Resistance, यानी कि Resistance जो है आपको घटाना है। फिर इसको इससे भी आपको कम ग्लो लगता है, फिर आपको छः छः सौ अस्सी ओम्स, और इससे भी कम लगता है तो 560 ओम, यानी कि Resistance को कम करते चले जाना है। अब देखिए, ये मैं तरीका उन भाइयों के लिए बता रहा हूँ जिनको ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं आता है और वो नॉर्मल तरीके से एलईडी को जलाना चाहते हैं। अब यहाँ पर देखिए, मैं आपको इस एलईडी को जला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आपके पास 12 वोल्ट की सप्लाई है तो आपको स्टार्टिंग करना है वन के Resistance से। अगर आपके पास 9 वोल्ट की बैटरी है तो आपको करना है 820 के से स्टार्ट, और अगर आपके पास कोई लिथियम बैटरी है तो वहाँ पर आपको स्टार्ट करना है 220 ओम से, यानी कि 220 ओम से ओम से फिर आपको धीरे धीरे नीचे जाना है। तो इस तरीके से हम इसको चेक करेंगे। अब देखिए, ये एलईडी मैं आपको जला के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम इसे जलाएंगे वन के Resistance से। अब वन के Resistance से जो इसका ग्लो है वो देखेंगे। तो यहाँ पर जो है हम इस एलईडी को लगा देते हैं और मैं यहाँ पर मल्टीमीटर को भी कनेक्ट कर देता हूँ जिससे कि आपको प्रॉपर बढ़िया तरीके से दिखाई दे। तो यहाँ पर मैंने 20 की रेंज में कर दिया है और मल्टीमीटर को जो हम लगा देते हैं एलईडी के अंदर कि एलईडी पे जो वोल्टेज है वो कितना जा रहा जाएगा। तो ये हमने यहाँ लगा दिया और ये हमने यहाँ लगा दिया। तो एलईडी के माइनस वाले पॉइंट पे Resistance का ये पॉइंट लगा देते हैं जो हमारा मल्टीमीटर है, और इसको लगा देते हैं हम पॉजिटिव पे। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये हमने मल्टीमीटर को सेट कर दिया एलईडी के ऊपर। ये देखिए एलईडी के ऊपर हमारा सेट हो गया। अब हम यहाँ पर लेंगे वन के Resistance, क्योंकि मेरे पास कल भाई बहुत भाइयों के यही कमेंट आ रहे थे कि सर कोई बेस्ट Resistance बताएं। तो देखिए, हर एलईडी का जो लोड है वो अलग अलग है और हर एलईडी का जो कैलकुलेशन है वो भी अलग अलग है। तो मैं आपको एक सिंपल तरीका बता रहा हूँ। अब देखिए, ये सीरीज में मैं इस एलईडी के ये ये Resistance लगा रहा हूँ। ये देखिए, अब ये देखिए, ये एलईडी हमारा ग्लो हो रहा है और एलईडी पे जो वोल्टेज है वो जा रहा है 2.8, और एलईडी का आप ग्लो भी देख लीजिए किस तरीके से है। ये देखिए, ये वन के Resistance का ग्लो है। अब ये 2.8 वोल्टेज इसके अंदर जा रहा है एलईडी के अंदर, लेकिन ये एलईडी जो है 3 से 3.5 वोल्ट पे ऑपरेट हो जाती है। अब यहाँ पर अगर आपको लग रहा है कि एलईडी का जो ग्लो है वो और भी ज़्यादा होना चाहिए, यानी कि उस एलईडी के हिसाब से, वैल्यू के हिसाब से Resistance कम है, तो आपको यहाँ क्या करना है, Resistance को कम कर देना है। कम कितना करना है, 820 ओम्स लगा देंगे, यानी कि वन के Resistance का जो कम होता है वो 820 ओम्स होता है। अब यहाँ पर हम इस Resistance को निकाल के इसमें लगाएंगे, तो इससे भी हम देखेंगे कि जो हमारा एलईडी है वो कितना ग्लो हो रहा है और एलईडी पे जो वोल्टेज है वो कितना जा रहा है। ये देखिए, ये हमने लगाया और इसको लगा दिया हमने। अब यहाँ पर जो वोल्टेज जा रहा है वो जा रहा है हमारा 2.9, यानी कि एक पॉइंट वोल्टेज बढ़ गया है और इसका ग्लो हो गया कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर आपको लगता है कि इसके अंदर हम कम से कम तीन वोल्ट या 3.2 वोल्ट देना है हमें और हमारा एलईडी जो है तब सही जलेगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो Resistance है उसको अब थोड़ा ज़्यादा कम कर देते हैं, यहाँ पर कर देते हैं 560 ओम्स। तो 560 ओम्स का Resistance लगाते हैं तो इसके अंदर 3.2 और 3.4 के आसपास जो वोल्टेज है वो चली जाएगी और हमारा एलईडी जो है वो बढ़िया ग्लो हो जाएगा। देखिए, कभी भी अगर आपका मेरे पास बहुत भाई के यही कमेंट आते हैं कि सर जो हमारा एलईडी है वो बहुत कम जल रहा है, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सिर्फ Resistance का वैल्यू को कम करना है। अब यहाँ पर हम 560 ओम्स लगाते हैं तो यहाँ पर जो वोल्टेज है इसके अंदर थ्री वोल्ट जा रहा है और थ्री वोल्ट में जो इसका ग्लो है कुछ इस तरीके से है। लेकिन हम यहाँ पर जो वोल्टेज है वो इसको देंगे 3.2 या 3.3 के आसपास, क्योंकि इस एलईडी का जो वोल्टेज है वो इतना होता है, साढ़े तीन वोल्टेज के आसपास होता है। तो हम यहाँ लगाएंगे 330 ओम्स। 330 ओम्स का जो इसका ग्लो है वो भी देख लेते हैं। तो देखिए, ये जो तरीका है ये उन भाइयों के लिए है जो ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं जानते हैं और नॉर्मल तरीके से जो एलईडी को जलाना चाहते हैं। तो हमने इस एलईडी को लगाया तो एलईडी पे जो वोल्टेज आ रहा है वो 3.1 वोल्टेज आ रहा है, यानी कि जो ये वाली Resistance है, ये वाली Resistance है हमारी 330 ओम्स, जो हम 12 वोल्ट से एलईडी को जला रहे हैं, और इससे जो एलईडी का ग्लो है वो काफ़ी अच्छा है। देखिए, तो इस तरीके से आप कोई से भी एलईडी का जो Resistance है वो चेक कर सकते हैं बढ़िया तरीके से। तो मैंने सोचा दोस्तों आपको सिंपल से सिंपल तरीका बताऊं एक Resistance को चेक करने का। सिर्फ आपको Resistance की जो वैल्यू है उसे कम करना है, ना ही बढ़ाना है। अगर बढ़ाओगे तो एलईडी कम होगा और अगर ज़्यादा Resistance को कम करोगे तो उसका जो ग्लो है वो ज़्यादा होता चला जाएगा। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।